बीस वर्षों से विश्वसनीय शिव पैथोलॉजी लैब नजदीक राज हॉस्पिटल मंडी डबवाली। आप आपका कोई भी टेस्ट चाहे कैंसर, थायराइड, एलर्जी, कोरोना या फिर पूरे शरीर की जांच, बस एक बार सेवा का मौका जरूर दें। याद रखें, शिव पैथोलॉजी लैब नजदीक राज हॉस्पिटल मंडी डबवाली।
नमस्कार, Tez Haryana से गुरविंदर पन्नू। दिल्ली में किसान तीनों कृषि कानूनों को वापस लिए जाने की मांग को लेकर दिन रात पहरा दे रहा है कि उसकी खेती बच जाए, लेकिन हम आपको एक ऐसी ग्राउंड जीरो से रियलिटी दिखाएंगे, आखिर किसान को दो दो किरदार कैसे निभाने पड़ रहे हैं। पहली तस्वीर में हम आपको दिखाते हैं खेतों की तस्वीर। आप कल्पना कीजिए इस तरीके से बच्चों की तरह उसने जो फसल पैदा की है, सरसों की हम आपको फसल दिखा रहे हैं। इसी फसल को इतना बड़ा होते हुए देखते हुए किसान ने कई सारे सपने अपने उसने इसके साथ ही बोए हैं कि उसे अपने कर्ज भी उतारने हैं, अपने परिवार के प्रति कुछ फर्ज भी निभाने हैं। लेकिन यही किसान इस खेत को छोड़कर अब दिल्ली के बॉर्डर पर बैठकर इस केंद्र की सरकार से अपना हक मांग रहा है। दरअसल यही सरकारें हैं जो किसान की बात को अनदेखा कर रही है। किसान पिछले करीब 17-18 दिनों से इन तीनी, तीनों कृषि बिलों को वापस लिए जाने की मांग कर रहा है और इसे अपनी फसल के एमएसपी को लेकर एक अपनी डिमांड रख रहा है। उसका हक है ये कि वो अपनी इस बोई हुई फसल का मूल्य तय कर सके ताकि उसे कोई दिक्कत ना हो। जब वो अपनी फसल को बेचे तो उसे एक संतुष्टि होनी चाहिए, उसे उसी, उसकी मेहनत का फल मिलना चाहिए। लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है ऐसा होता नहीं है, क्योंकि किसान इस सर्दी के मौसम में जहां पर इतनी कड़ाके की ठंड पड़ रही है, देश के ऐसे पांच राज्य हैं जहां पर इस बार रिकॉर्ड तोड़ ठंड ने अपने रिकॉर्ड तोड़ने शुरू कर दिए हैं। निश्चित तौर पर अब भी हम आपको तस्वीरें दिखा पा रहे हैं। मैं इस वक्त एक खेत में खड़ा हूं, यहाँ पे मेरे और मेरे सहयोगी के लिए खड़े पाना, खड़े रह पाना मुश्किल है क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। लेकिन यही किसान कोई सर्दी या गर्मी की कोई परवाह नहीं करता, लेकिन अपने बच्चों की तरह अपनी फसल को पालता है और अब उसको फर्ज अपनी फसल को संभालने का भी निभाना है और दिल्ली बैठकर इस गूंगी और बहरी सरकार के कानों तक अपनी आवाज को भी पहुंचाना है कि देश का किसान कोई आपसे मजदूरी या फिर वो आपसे भीख नहीं मांग रहा है, बल्कि वो अपना हक और अपनी आवाज बुलंद कर रहा है कि उसने न जाने कितने सालों से इस खेती को कर कर देश का पेट पाला है। वो अन्नदाता जो खुद भी खाता है, दूसरों को भी खिलाता है। लेकिन सरकार है, सरकार सत्ता का सुख भोगती है, सत्ता में बैठती है, लोगों से लेती है और खाती है। लेकिन यही देश का अन्नदाता है जो खुद न गर्मी देखता है न सर्दी देखता है। दूसरा मैं महत्वपूर्ण एक चीज बताता हूं, यही वो खेत हैं जिसमें पल पल पर खतरे हैं, क्योंकि यही वो किसान है जो दिन रात यहाँ पर मेहनत करता है, काश्त करता है, न जाने किस मोड़ पर उसके लिए उसका आखिरी दिन हो, क्योंकि यही किसान कहते हैं सांप की सिरी पर, यानी कि सांप के सिर पर बैठकर काम करता है। ऐसे बहुत सारे जहरीले जानवर खेतों में होते हैं। हमने अक्सर सुना है, दो भाई खेत में पानी लगाते थे, एक पानी पीछे सबसे लास्ट में निगाह रख रहा था, एक आगे था। पता चला कि पीछे वाला जो खेत में अपने खाल पर एक चक्कर लगाने के लिए पानी की रखवाली के लिए गया था, उसे सांप ने डस दिया और उसकी मौत हो गई। दरअसल किसान है बेचारा, वो बेचारा है, इसलिए वो अपनी मेहनत के लिए अब केंद्र की सरकार के बिल्कुल छाती पर बैठकर मूंग दल रहा है कि उसे उसका हक दिया जाए, लेकिन सरकार लगातार तमाम बातों को अनदेखा कर रही है। हमने इसीलिए समझा कि किसान की उस ग्राउंड जीरो पर जाकर दशा को दिखाया जाए। अब आप कल्पना कीजिए, अपने बच्चों को छोड़कर कोई भी इतना पागल नहीं है जो इतनी सर्दी में तंबू तान कर दिल्ली बैठ जाए। उसके लिए सबसे बड़े बच्चे तो उसके परिवार से भी ज्यादा उसकी फसल है, क्योंकि उसने बहुत मेहनत के साथ इस फसल को पाला था। अब सर्दी बेशक कितनी ज़्यादा हो, लेकिन अब धुंध पड़ रही है बहुत ज़्यादा, मौसम में नमी है और सर्दी है, क्योंकि ये सरसों के लिए भी नमी अच्छी है, क्योंकि जितनी ओस आएगी उतनी ज़्यादा सरसों के लिए फ़ायदेमंद है, गेहूं के लिए फ़ायदेमंद है। लेकिन किसान आ, किसान के हित में हमेशा तंबू रहता है, क्योंकि वो खेत में रहता है तब भी तंबू लगाकर अपनी रखवाली करता है। उसे जानवरों से रखवाली करनी होती है, उसे तमाम विपदाओं आपदाओं से अपनी फसल के लिए आ, उस अल्लाह के आगे, उस ईश्वर के आगे भी हाथ जोड़ने होते हैं कि काश इस बार मौसम मेहरबान रहे, कोई ओलावृष्टि ना हो, कोई ऐसी मौसम की बीमार मारना पड़े कि उसकी फसल उसके घर तक ना पहुंच पाए। लेकिन अगर आप किसान हित में हमारे चैनल को पसंद करते हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, और हम सरकार से भी पुरजोर तरीके से मांग करते हैं कि सरकार को अब दिल्ली बैठे किसान की बात को सुनना चाहिए। अगर सरकार वाकई में अपने आप को जनहितैषी, देश हितैषी कहती है तो उसे कोई अब गुरेज नहीं करना चाहिए। हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री साहब को भी किसानों के बीच में आकर बैठकर उनको समझाना चाहिए, क्योंकि बीजेपी कह रही है कि अब उनके तमाम नेताओं की ड्यूटी लगाई गई है कि वो लोगों को जाकर समझाएं, लेकिन समझाएंगे तब जब उनके तंबू टेंट और गांव में कोई लगने देगा, क्योंकि किसानों का वहां पर कब्जा है। ऐसे में अब नेता भी दुम दबाकर भाग रहे हैं। किसी नेता की जहमत और इतनी औकात और हिम्मत नहीं है कि वो गांव में आकर किसी एक किसान को बैठकर ये बताए कि एमएसपी की गारंटी क्या है, ये तीनों कानून क्या है, क्या इस पे सरकार स्टैंड ले रही है। क्योंकि यही नेता दो चार मीडिया के सामने कहते हैं कि हमने एमएसपी को लेकर हम लिखित में तैयार हैं, लेकिन लिखित में क्या तैयार हो? क्या उन तेईस फसलों का भी एमएसपी निर्धारित होगा? क्योंकि गवार इससे बाहर है और बहुत सारी फसलें हैं, उनके ऊपर कोई एमएसपी नहीं है। तो निश्चित तौर पर बहुत बड़े सवाल हैं जिनके ऊपर किसान की मांग जायज लगती है। मेरे सहयोगी हिमराज बेट के साथ गुरविंदर पन्नू, Tez Haryana.